अब कहूं तो को लोभ लालची फिट फिट मुरख जान लोभन लाग्या चरंधनी के जासो पाईए घर निर्वान अब जिन जाओ तरफ माया के प्राणाधर सुन्दसाज जी मंच पर बिराजवान पुझे स्वामी जी एवं उपस्थित अन्यत विद्वजन सभी के चर्णों में सरप्रथम मेरा कोटान कोट प्रणाम जी सुन्दसाज जी अक्षराती धाम के धनी प्रकास हिंदुस्तानी ग्रंद के इस प्रकरण से हम सभी सुन्दसाज को माया के बिकारों से किस प्रकार से लड़ा जाए उनको कैसे जीता जाए ये कला हमें सिखा रहे हैं संसार में जितने भी प्राणी हैं उनके अंदर काम, क्रोध, लोब, मोह, अंकार जैसे जो विकार हैं माया के विकार कहे जाते हैं वो सभविक रूप से पाये जाते हैं आज दिन तक जितने भी रिसी मुनी हो गए उन्होंने परब्रम को प्राप्त करने के लिए बहुत प्रयास किये परंतु उनमें से अधिकतरों के साथ ये हुआ कि वो मायावी विकारों के कारण वो परमात्मा को प्राप्त करने में सफल नहीं हो सके क्योंकि उनके तप के अवस्था में ये जो विकार थे मायावी विकार थे वो आड़े आए और उन विकारों के कारण उन महात्माओं की उन रिसी मुनियों की तपस्या जो है उखंडित हो गई ये जो समस्या थी ये बहुत बड़ी समस्या थी जब पूर्ण ब्रह्म परमात्मा इस भारत भूमी पर आये इस प्रिथ्वी पर आये अपनी ब्रह्मात्माओं के साथ तो वो ब्रम सात्माइं जब इस जीऊ पर बैठी तो उन जीऊं का जो संस्कार थे।। कि उनके अंदर भी ऐसे ही मायावई विकारों के संसकार के कारण उन पर भी अशर पड़ा वह भी इनके चपेट में आ गई और उन्हें भी यह विकशा सता ने लगे जियूं के सुभाव के कारण संसकार के कारण वो अपने धनी के तरफ नहीं लग पाई तब धामधनी ने हमें ये वानी दी और वानी के माध्यम से इन बिकारों का क्या करना है ये भली भाती हमें इस प्रकण के माध्यम से समझा रहे हैं परंतु ये इस वानी के आने के पस्चात भी हम सुन्दर साथ की जो इस्थिती है अत्यंत हास्यास्पद है धामधनी ने इन विकारों से लड़ने की कला तो बताई लेकिन सुन्दर साथ की जो इस्थिती है उन रिसी मुनियों से भी बत्तर है हमने हमारी जो समस्याएं हैं हमको जो विकार परिसान करते हैं ये जो रोग है इसकी जो अवसिदी में लिवानी रूप में इस अवसिदी को हम नहीं ले पा रहे हैं ये बात क्या दर्सा रही है ये बात सिर्फ हमारी राजी को प्राप्त करने की जो इच्छा सकती है उस चीज को दर्सा रही है कि हम राजी को पाना चाहते हैं या नहीं पाना चाहते हैं कहने का अतात पर है कि हम इस प्रॉब्लम जो समस्या है उसका समाधान ही नहीं चाहते अन्य था कब तक हम इस प्रकण का अध्यन करकर के हम इन विकारों से छूट गए होते हैं हम सभी सुन्दर साथ न जाने कितनी बर वानी का पाठ किया होगा इन चुपाईयों से गुजरे होंगे इतनी उम्र हो गई चर्चाएं सुन ली अपस में डिसकसन भी किये हैं फिर भी कोई लाप नहीं दिखाई देता है समस्या जयों कित्यों बनी हुई है ऐसी स्थिती में हमें क्या करना चाहिए क्या हो कि हमारे हिर्दे में चोट लगे और हम अपने धनी के प्रति जागरू को हो जाएं और इन मायावी बिकारों से उपर उठ करके कुछ द्रिड संकल्प ले अपने आपको प्रेरित करें एक अच्छे लक्षे के लिए सुन्दर साज जी इस प्रकंड के माध्यम से मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि मैंने जो भी इस प्रकंड के मैं अध्यन किया हूँ जो भी समझा हूँ और अपने बुद्धी बल पे या नभूती के बल पे ज्ञान के बल पे जो भी बता रहा हूँ या कह रहा हूँ वो आप लोग बिलकुल एक चित होकर सुनिए तो साइद कुछ आप यहाँ पर आपको लाभ मिलेगा हम सभी सुन्दर साथ राजजी के तरफ मुणना चाहते हैं जाना चाहते हैं लेकिन यह जो मायवई विकार हैं आड़े आते हैं सबसे पहला विकार जो इस प्रकंड में बताया गया है वो है कामना हम सभी संसार में तरह तरह की कामनाओं को लेकर के संसार में भागते रहते हैं दोड़ते रहते हैं अनेको इच्छाओं को लेकर भागते रहते हैं इस संबन में धामधनी ने कहा कि सुन्दर साथ जी आप यदि अपनी इच्छाओं को मोड़ दो इनको दिसा दे दो सकारात्मक रूप दे दो तो यही जो इच्छाओं हैं यही जो विकार हैं यह हमें क्या करेंगी हमें अपने धनी से मिला देंगी ये जो विकार है ये विकार नहीं रह जाएंगे क्या हो जाएंगे दिब्य गुणों में परिवर्तित हो जाएंगे तो हमारी कामना क्या है संसार की सुखों को इकठा करना एस्वर्य को इकठा करना अनेक संसाधनों को इकठा करना और उसका भोग करना लेकिन यदि हमारे अंदर ये उत्कंठा पैदा हो जाए कि हमें राजी का खरना है तो एसी इच्छा हो जाए ये भी एक कामना है हम समाज के लिए कुछ करें हम अपने प्रणामी हमें नीजानन संप्रदाय के लिए कुछ करना है ये भी एक इच्छा है लेकिन यदि ऐसी इच्छा उत्पन हो जाती है तो हम ये इच्छा होते हुए भी अलोखिक इच्छा के रूप में बदलेगी और हम राजी के लिए अपने संप्रदाय के लिए कुछ कर गुजरेंगे तब इस प्रकंड के अनुसार हमें एक और दुर्गुण है विकार है क्रोद हम अपने घरों में अडोसी पडोसियों से लड़ते जगड़ते रहते हैं घरों में छोटी-छोटी बातों पर लड़ते रहते हैं और इस क्रोद के कारण हम दूसरों का नुकसान तो करते ही हैं साथ में नजाने अपने सरीर के अंदर भी नजाने कितने विकार उत्पन कर लेते हैं हमारे सरीर के अंदर भी उस क्रोध के कारण उत्पन 20 के कारण भी कई नुकसान होते हैं कई लेकिन धामधनी कहते हैं कि प्राणाधर सुंदर साजी यदि आपको कुरोध करना ही है तो आप इस बात के लिए कुरोध कीजै कि आपने अभी तक धाम धनी स्रीराजी महराज का दरसन क्यों नहीं किया अपने अपने जो परम धाम की सखियां हैं ब्रमात्माय हैं उनको जगाया क्यों नहीं उनकी चीजों पर प्रोध करेंगे, तो साईध इस क्रोध के कारण जो दूसरों का नुकसान करने में जो अरजा ब्याइ करते थे, वो जो अरजा है, वो इस छेतर में लगेगी, और आप बहुत बड़ा कारे कर गुजरेंगे, और आप आएंगे कि मैंने बहुत कुछ प्राप्त किया है इसी तरह से लोब भी एक दुरुगुण है लोब भी हमें बहुत परिसान करता है हमें संसारिक संसाधनों की बहुत ही लोब रहता है लालच रहता है उसकी पाने की उतकंठा रहती है राज्जी महराज कितने सुन्दर है उनसे ज़्यादा सुन्दर तो कोई संसार में है नहीं उनसे ज़्यादा प्रेम करने वाला कोई भी नहीं है फिर भी हम इस संसार में अच्छे अच्छी वस्तूओं की प्राप्ति के लिए लगे रहते हैं यहां तक कि अच्छे वर की सुन्दर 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 वर की भी कलपना करते हैं लेकिन हमें अभी तक यह एसास नहीं हो पाया है कि राजी राजी धामधनी से कोई भी ज्यादा सुन्दर नहीं है उनसे ज्यादा कोई भी प्रेम करने वाला नहीं है यदि हम सुन्दर साथ इस बास को जितना जल्दी समझ जाएं उतना जल्दी ही हम समाज के लिए कुछ कर पाएंगे इसी तरह से मोह भी एक दुरगुण है मोह की डेफिनेशन देने के लिए मुझे कोई आव सकता नहीं है यहाँ पर उपस्तित सभी सुन्दर साथ मैं आप सभी जितने लोग हैं सभी मोह करते हैं मोह कहलो या प्रेम कहलो सुक्षमांतर जरूर है लेकिन इस प्रगण के माध्यम से मोह कातातपर प्रेम से ही है तो सभी प्रेम करते हैं लेकिन हमारा जो प्रेम है वो हमारे सगे संबंधियों के लिए है लेकिन यदि हम इस प्रेम को अपने राजी के लिए मोड़ दें उनके लिए बचा लें तो हम सफल हो जाएंगे इसी तरह से मद, अहंकार, मतसर, इरस्या भी, माया भी दुरगण है हम इस बात का बिल्कुल भी अहंकार न करें कि हमारे पास बहुत ज़्यादा धन है हमारे पास सुन्दर रूप है हमारे पास अच्छा सरीर है हम गोरे है या किसी भी छेतर में हम बहुत ज़्यादा परिपक्व हैं पूर्ण हैं तो उस चीज का अहंकार करें बलकि इस बात का अहंकार करना चाहिए कि हमारे पास वाणी है हमारे पास धामधनी का दिया हुआ मेहर है प्रेम है और उसके बल से हमें सभी सुन्दर साथ को जागरित करना है यदि इन चीजों का अहंकार लेकर आगे बढ़ेंगे तो हम जरूर सफल हो जाएंगे इर्षया भी करनी है तो इस चीज की इर्षया करें कि हमें हमसे कोई आगे न निकल पाए किस छेत्र में? अध्यात्मिक छेत्र में हमसे ज़्यादा कोई ध्यान के छेत्र में आगे न पढ़ जाए बढ़ जाए ऐसा नहीं कि दूसरे के ध्यान में बाधा ढाल करें बलकि अपनी ध्यान को बढ़ा करके अपनी ध्यान को समय को बढ़ाएं अपनी लखीर को लंबी करें तो इस तरह से हम अपने मायावी दुरगणों को साकराद्मक रूप दे करके पॉजिटिव थिंकिंग से अपने आपको बहुत ही उचे इस्तर पर ले जा सकते हैं समय के अभाव के कारण बिस्वय पर ज्यादा बिस्तार नहीं हो पाया सो छमा चाहता हूँ और बस इनी सब्दों के साथ मैं अपनी वानी को बिराम देता हूँ बोलिये स्री प्राणनाथ प्यारे कीजै तुम बेठाएं बेठत हूँ मुझे में नहीं ताकत बेठी कदम तले हक ए भी तुम कहवत ए भी तुम कहवत महामत कहें मेहबूब जी सब सुन्द साथ के चर्णों में पनाम सुन्द साथ जी श्री महामतीना धाम दर्दैप पर द्र्याजमान थाई धाम धनियमना मुखितिक केवडावी देहा छे अन्य महामती कई रही छे केवानी सोबा एना तन्ने छे पण अंदर बेसीने केवडावी कोण रही छे साखसा धाम धनी महामत कहें मेहबूब जी मेहबूब उतले के वालो अक्ष्रातीतने वालो अपणे केम कहिये छे कारण के प्रेमनों सागर छे अन्य आपणने प्रेम पन करे छे आपणे बितक वाँची छे के दरेक एवा प्रसंगों छे अन्य आपणे आपणा जीवन मा पन जोईए तो आपणने खबर पड़े छे के राच्ची खरकर आपणने केटलो प्रेम करे छे आपड़े सु करिये आपड़े वधार्मा वधारे तो थोड़ी सेवा करिलाईए कादो थोड़ु ध्यान करिलाईए कादो थोड़ा सुन्दसातने जागरत करिये आशिवा आपड़े सु करिये चे पन राज्ची आपड़ा माटे राज दिवस के कई दिते मारी आत्माव जागरत थाए आ चिन्ता कोणे चे राजची ने आपने जागरत थवाने चिन्ता नथी पण जी जागरत करवा माटे आव्या चे राज दिवस आपने चिन्ता करे चे जे पन तन पकड़े छे राज्जी आत्माओन धारन करे छे आत्माओने जागरत करवा माटे ये तन ती केटला कष्टो सेहन करे छे कोना माटे आप्रा माटे मन्सुर मा बिक्षा मांगे कि राम नगर मा बिक्षा मांगे ये पन कोना माटे शुन्दसात माटे राज्य ने भिख्षा मांगवाने के जूरू नती राज्ची जारे तो अब पन्ना मापने साम्बलें बितग माठे राज्ची ये पन्ना निदर्थी महिरा इराकल नाके धcciones पन्न ए राज्ची भिख्षा मांगे तो कोना माटे? सुन्द साथ माटे पन सुन्द साथ राज्जी माटे सु करेची राज्जी आपन वाणी आपी अने येमने प्राप्त करवा माटे रस्तोपन बतावियो पन आपने वाणी खाली सांभले एक काने सांभले अने बिजा काने काड़ी दिये ची तो वालो कोण राज्ची कोई रहान और उदाम स्ति माहमति कहे चेक दाम धनी हवे कोई उपायज पाकी नथी अपने विच्छार करे तो सु कोई कारी कोई काम कर्या वगार रही सके खरू पन चरण कहे चे कि कोई रहान और उदाम कि हवे कोई पन बीजो उपाय बाकी नथी आना पिलानी चोपाई मैं खुदी पर अधाय चे कि खर्यकर आप्णिया तंथी विकई सिवाव करे चे कोई असरेती सेवा करे कोई धनती सेवा करे कोई मनती सेवा करे कोई सुन्दसातनी चागनी करे पन आपड़े कहिये तो छेक बधू राज्जी करे चे पन आ क्या थी आपड़ा गलाना उपरती सब्दो निकले चे अंदर तो आपड़े विचारे चेक मूच करू छू अने आहुं करूछु केवान वदिकार कोईनों पर नती आपने जोए गुलाब नुप फूल आपने देखाएचे आपने आपने नच दे पने एपने फूल नुप मंत पानरा होएचे आने यहनु ज़ाड होएचे आने यहना ज़ाड नी मुलो क्या होएचे जमीन मा अने मुलो सुर्यती गर्मी प्राप करे अने नीचे जमीन थी पानी प्राप करे आपने कोई पन अस्तित्व नती आपने ज़्ञान आपी कोने राजजिये सिवा करवा माटे जी बुद्धि आपी एपन राजजिये आपने धन आपी एपन राजजिये पछे आपने में सानी लेवी आपड़ु काये पन नतीत पचे आपड़े पोताने में खुदि साम अठे लेवी जो कोई मारे इन दुस्मन को करे सब दुने कोई सान पोचावे सबो चरन धनी के तो भी लेनान तिन गुमान वाणी आपने सावधान करे छे कि सुन्दस साथ जी सावधान थै जाओ आपड़ा ने दाजजिन वच्चे कोई परदो चे तो आ में खुदिनो एही में खुदि तरे तो बाकी रहा खुदा कि जाँ सुधी आपड़े पोताने वच्चमा लाविशू के हुँ करू छू त्याँ सुधी राज्जी आपड़ा थी घणा दूल चे जादे आपड़ा रदयमा एम आवी जसरी के धनी तादा सिवाई मारू कोई अस्तित्वज नती भल्या आजे कार्य थाये चे मारू तन माध्यम छे पन करवा वालो तो तूच्चे तो कदाज अमारा रदयमा साचो प्रेम आवसे एज वात्रा चर्णमा कई चेक अब दह्या कोई दह्यान और उदम आवी इस्तित्य त्यारे जावसेक चारे आपड़ा रदय थी चे अम्मे खुदी चे ये निकली जसे त्यारे आपड़े जेपन करी सूँ एमा रज्जी जसे पचे एमा आपड़े भोताने वच्चे नहीं लागे कि हूं करूछू बेशक और काहू नहीं बेशक बेशकी विजे ज्यायश न थी संसारना ज्ञानमा अपड़े जोगे तो धर्म गंथों आपन संसे दुनियाना बदा धर्म गंथों आची जाओ तो काईक न काईवा संसे असे कि आँ आम छे तो आम केम नहीं अन्या संसे क्या रे नी मटे उपनी सद्म कयो छे कि भिद्यते हिद्ये ग्रंथी निवर्तन ते सर्व संसे चेंते चार्शे कर्मानी तसमें दिश्टे परावरे कि जा सुधी एब्रम ना दर्सन नी थाये त्या सुधी आपड़ा संसे मटवाना नती पर आव वानी बेसक छे अन्ये आगल कहें छे बेसक और काहू नहीं बिना तेरे तले कदाम के धाम धनी तमारा चर्णों सिवाई बिजे क्यां बेसक नती एटले कि तमारा चर्णों सिवाई अमारों बिजो कोई पण आसरो नती जे पण छो एटमेज चो अन्ये जे पण मने आप्यू छे एपण तमेज आप्यू छे अन्ये आगल जे पण आपफान चो एटमेज आपफान चो अन्ये आ रिते आ भाव जादे पोतान रदै मल्ले ने आपड़े अगल वच्छू तो अपड़े आ मे खुदिनु बंधन तोडिने राजिना प्रेम मा रुबी जासू अन्ये त्यारे आपड़ू आ जागणिर ब्रह्मान मा अवू सफल तसे पोलो स्रीपतान नाथ प्यारे की जै अवे चो पाई दो दाविशू बिना तेरे तरे कदम स्री महमत कहें महभूब जी कोई रह्यान और उदाम बेसक और काहू नहीं बिना तेरे तले कदम बिना तेरे तले कदम बुरू स्री प्राणे नाथ प्यारे की जै जागणि का प्रक्रण अब जाग देखो सुख जागनी प्राणधार पैरे सुन्दर्शाजी एबम मंच मा विराजमान विद्वत मंडल सरो पर्थम हजिर हरुको धाम हिरेदे मा विराजमान अक्षरातीत ला मेरो कोटी कोटी प्रेम प्रणामची श्री महामत जी कलस हिंदस्तानी को यस प्रक्रण जागनी को प्रक्रण बाट हमी सवे सुन्दर्शाजी लाई प्रभोधित गर्दे भंदे हुनुँँच अब जाग देखो सुख जागनी अब हमी लाई यस जागनी को ब्रह्मान मा जागरित भायर जागनी रास को सुख लिनुँच कसरी रकी न के यो भंदा पाईला हमी लाई परम धाम को सुख मिलेगो थे न एसको सन्वंद मा श्री महामत जी भन्नुँच ब्रमस्रिष्टी हुती ब्रज रास मे प्रेम होत लक्षबीन सो लक्ष अब्बल को लियाए रू अल्ला पर न थी आखिरी इलम पुरण समय भंदा पाईला हमी ब्रज में आयो तेती विलामा हमी लाई कही पनी सूथ थे ना कीना? कीना भंदा खेरी? ब्रज को लगा मन्डाला तेती अल्ला पुरी प्रीक्त हर्न बहनेरा ऊप्मा दिएक्टी निंद्र इंड्ला अवस्ता को बेला थे थे बेलामा हमी लाई केही पने शूथ थे ना ना ता धाम धनी को ने सूथियो, ना ता परम धाम को ने सूथियो, ना ता आपनो सोरूप को ने सूथियो। रसुंदर साथ जी, तेस वसी हमी रास मा गयो। रास मा हमीले धाम धनी को तो पहचान गरयो। तरह आपनो मूल घर को विशय मा हमीला था भयना। यहां महामती जी भन्दे हुनों छा कि रू अल्ला श्री श्यामा जी ले हमिला के लियाओनु भयो? हमिला जगोनी को प्रयास गर्णु भयो? परमधाम को ग्यान दिनी प्रयास गर्णु भयो? तरा तेती बेलामा के थेना? तारतम बाने थेना? इलम ज्यान थेना? तेसे कारण लेगर दाखेरी जब समन ज्यान एस संसार मा सोयम श्री प्राण्णाची को द्वारा एस जागनी को ब्रह्मान मा जाहिर भयो? तब समन हमिलाई एस जागनी को सुख मिलना सके ना? येस को सोभाग्य के बल ब्रह्मस्रिष्टी लाई मात्र सा? येस जागनी को ब्रह्मान मा जागरीद भयर त्यो अखंड धाम को सुख लीनी सोभा के बल? कसलाई चाता? ब्रह्मस्रिष्टी स्वाहागीन आत्म हरुलाई मत्र सा? तीन लीला चवंथी घरे की इन चारों को यामे भुफोग। मैंले पहलाई भंदे की ब्राज्मा तेस बची रास्मा रद तेस बची सद्गुरु धनिश्री देवचनजी को तान बाठा जब हमिलाई यहां बाठा पनी हमिला शुक मिले न तेस बची हमिलाई एस जागनिको ब्रह्मान मा स्वेम श्री प्राणना ज़ी प्रकट भायर हमिलाई एस जागनिको शुक ले प्रदान गरदे हुनूंचा तेस यह कारणले भन्णूंचा इन चारों को यामे भुफोग। येस ब्रज देखिन बारा लेरा परमधाम को जुन सोबा स्रिंगार साथ परमधाम पनी हामी ले येस जागनिको ब्रमान को जस्तो सुख प्रदान गरन सके का थे नौँ तेसे कारण ले येस जागनिको ब्रमान लाई सरूपरी बताई एको छा रा अब श्री महामती जी भन्नों हुन्छा कि येस जागनी को ब्रह्मार्ण मा जागरीत भायर त्यों अखंड सोख लाइली ने तर अब हमें को सेरे जागरीत हुने मेन कुरात यहां छा हमी सबे सुन्दर साज जागनी को विशय मा निके ने चर्शा गरने छां अगी भख्खरें तुलसी दिधीले पनी हमी लाइ येसे जागनी को संदर्मा भन्नों भायर हमी ले जागनी को विशय मा ठुलो ठुलो डिंगे हांक्षो हमी यो गर्शो ओ गर्शो तरके सुन्दर साज जी आफुले कईले ये विचार गरे का सो कि जागनी भने को की हो सुन्दर साज जी केबल बाणी पड़े रा बाणी लाइ बाहरी तरिकाले लिये रा बाणी को अर्थाला न समझी कना बाणी लाइ हमी केबल पाठ को रुपमा लिंचो भने इसला जागनी भन्दे न सुन्दर साज जी जागनी केला भन्द सा महमत जी भनों सा यही अपनी जागनी जो याद आवे नी जो सुख इसका यही सो आवे ही यही सो होये सनमुख वस्तम जागनी भने को यही ने हो पर आतम के अंतस करण में जेती बितत बाद तेती इन आतम के करत अंग साक्षाथ जती लीला हरो हमर पर आतम ले श्री राज्जी संग गरे का थिये त्यों लीला हरो जब आतम मा आउदस तब हमर आतम जागरेती मानना सकीन छा सुन्दर साज जी केवल तार्तम को छचो पाईलाई हमीले गरहन गरेर अरु सुन्दर साथ अरु समाजला हमी यो भन्दे हिन्य भन्दिखीन योता हमरो भूलने हो सुन्दर साज्जी तेसे कारण ले सुन्दर्शाजी यदि हमें आत्म एस जागनी को ब्रह्माण मा जागरीद भायर एस जागनी को सुख लिना चाहांचो वंदिकीन हामर हिरिदे मा एस बाणी को जुन सार तत्व स हमें तारतम लिने समयमा की बंदा सो ए सत बाणी मत के लिवजो इनको साहर इन साहर में कै सत सुख सोमय निर्णै करो निर्धार ए सुख देव बर्मर्शिष्टी को तोमय अंगना नार ये सुभा कल लाई सा ए सुपाय को दोसरो चरण मा पने यही भनिये को सा ए सुख स्वागीन जोग ये सुभाग्य केवल ब्रमा आत्मा हरू लाईने सा एस बाणी लाई पड़े रा भूजने रा एस लाई जन जन समन फैलाउने सुखा केवल आत्मा हरू लाईने सा तिसे कारण ले सुन्दर्शाज जी ये सुख अवसर लाई हमें वेर्थमा नगमाओ श्री महामत्य जी येस बाणी को माध्यम बाटा सबे धर्म प्रेमी सजन हरुलाई प्रभोईदीत गर्दे भन्नोंच जागो पहले आप पेचानो रे साधू पहले आप पेचानो बीना आप चीने पार ब्रह्म को कौन कहें में जानो तिसे कारणले सुन्दर्शाथ जी सबे भन्दा पहला तो आफूले आफूला चीनो र तिस बची हामी औरू भूले भटके का सुन्दर्शाथ हरुलाई हामी ये बोद गर्व कि सुन्दर्शाथ जी हामी ये माया को हुईनो हामी परमधाम को हो जब हामी जागरीत हुन छाओं तब हामी लाई एक एवटे कुराक मत्र विचाराओं दशा ए मूल मिलाओ अपना नजर दीजे इता पलक ने पीछे फिरिये जो इसक अंग उपजद सुन्दर साज जी अब जागनी को समय को यो अंतिम समय मा हमी ले अब जागरीत भायरा श्री राजीला रापनु परातम लाज चिन्नी को समय आईसके गुशा रापनु किमती समय लाई ब्रह्मबाणी पड़े रापनु आत्मा लाई जागरीत गरने प्रयास गरनोस भंदे मा अपनु सब्दा हरो लाई यही बीराम गरना जहां चू बोलिये श्री प्रानना थ प्यारे की जये चो पाई दो रहो नोस नर्शाज जी अब जाग देखो सुख जागनी ए सुख सुहागीन जोग तिन लिला चौंथी घर की इन चारो को यामे भोग इन चारो को यामे भोग बोलिये श्री प्रानना थ प्यारे की जये प्रामज श्री माहमत कहे मेह बूबजी खेले थे चाहया दीला किरंतन राग्षरी निजनाम सुई जाहर हुआ The words of this Kirantan or Dibani is saying directly that the people who have been seeking, who have been searching for the Lord, the Almighty Lord, now he has identified himself as the one. Today we call him as Pranatji. There are lots of religions in our world and they have all the common factors. They have the religious small groups known as, some call them as Christians, some call them as Muslims and today we are known as Hindus. All of the people here knows the Almighty Lord in the different names. If you will ask the Christian who is going to come, then he will say that the second Christ will come. And today we are going to the world saying that Pranatji has already come. And what they will see, if we will say to Muslims what and who is going to come, they will say that Imam Mehendi is going to come. And lastly, today in Hindu society also, they are seeking and they are searching for Buddha Nishkalanka Autar, Kalki Autar. And again we are saying that Pranatji has come to this world that nobody understands what we are saying in the society. So here it is saying, Today all of the Sundarsat, not only the Sundarsat, the old people also are seeking the Almighty Lord, whether it is directly or indirectly. Today we have gained the knowledge of Tartambani. So we have got contact with Pranatji directly. But how the world are searching for Pranatji? If you will see, they are trying for the lots of money, they are seeking, they are trying to find a lots of happiness in the world. Now if we will see, what is the happiness? What is the meaning of happiness for those people? Then we can clearly state that the happiness is not another thing. But the happiness contains in the Almighty Lord and it is known as Paramatma in the Hindu scripture. But today we have read all the things like in Bible we can say and it is written there that I will come in the behalf of Holy Spirit. The Bible has said that He will come and why He will come also the reason has been given in the Bible. If you will see the Quran, in the Quran also it is written that if someone will ask you that when your Paramatma or when your Imam Mahindu is going to come, then tell Him directly that I am going to come next day. So it is also given proof that I will come. And in the Hindu Dharma Grant scriptures it is said, Today, in the Hindu scriptures it is quoted that the Almighty Lord will come because of their holy souls. When they will be in the deep dark sea of ignorance, then He will make them bath in merciful ocean. The meaning of merciful ocean here is the wisdom, the eternal knowledge which today we have in front of us. So, today the Nijanam sohi jahir hua, it has been clearly said, but today our Sundasat and us, we have not done anything about this. But here Sri Raji has given us the instructions, what we should do and what we should not do. Who has come here? The one is saying, the one from the Paramdham where there are lots of actions being done. There are lots of plays are being done in that Paramdham and today it is being revealed in front of you. Today, you know all the things, all the incidents, what the things will happen in the Paramdham. All the people were searching for that. And today, I Brahma Atam Sat, who has come here? The Lord, Holy Spirit, chosen people, or today we call them as Brahma Shristi. Many of you are the souls of Paramdham. And why they have come, here it is written, Mukta Desi Brahmandako. For the salvation of all the common people, the Brahma Atma have come to this world. The Chaupai of Diwani again says, Brahma Shristi Ko Sukha Ghar Ka Isuri Ko Deni Buddha. Here it is said in Vaani, that to the Brahma Shristi, the Almighty Lord has come here to give the happiness of Paramdham. And to the people whom we call Isuri Shristi, to them to give the intellect of the Paramdham. Because the Akshar Brahma wants to know about the Paramdham, what has happened there. What are the actions being done in there? So for that reason, the Brahma Atma have come here. And secondly, the Chaupai verse in down it is said, Mukta Karna Brahmandako Dhaniji Lai Jagrit Buddha. Or for the salvation of the all common people. Today, we are meditating. We are doing all the lots of kinds of things for the salvation. But there are no any progresses in it. But here the Brahma Shristi who have come here, it has already proved that we will get the salvation. There is no any need of any swans prasas which we have done yesterday. And all the kinds of stuff we are doing in the outer sections. But we must follow what we should do. And the Vani says, Ho meri sata atma, tum ao ghar sata khasam. Where you should go? You should follow your instinct. And know that you have in front the Kuljamswarup. You know the Sagar and Shingar. You know the Parikrama. You have known all the paths from where we should go. Where there are any much ladders. And where is Mulmilava. All the people say, Mulmilava apna nazar dijoit. So Dhani is also saying, yes. We must try and try to go to the Paramdham. Nazar chhodo ri jhootasupan. Ayu dekho sata vatan. Now lift this all the perishable world. What you are seeking in this world right now. A lot of people are seeking for priority of respect, money and lots of things. But here Dhani has said, leave these all kinds of things and come and try to follow the right path. At last, Mahamati ji is saying, Shri Mahamati kahe suno sat. Dekho khol bani pranat. Dhani ji liaye dham se vachan. Jin se nyara na hoye charan. Shri Mahamati ji is requesting all of you to open the Kuljamswarup. It's been a lot of years that we have closed and worshipped it in the temple. But today he is requesting you in front of you to open this and think deeply what is written inside it. A small example I want to give. We go to the doctor if you are sick and we prefer for a medicine. When the doctor gives us prescription and the medicine, we take it in the home and we sit there. Now it's been a month, it's been a year and we have not eaten a medicine there. And we say, why we are not being healthy? And we say, no, our doctor is good. Our doctor is excellent, but why I am not being healthy? So this is our condition Sundar Sahaj ji. We have not eaten the medicine of Kuljamswarup. So this was for today Sundar Sahaj ji. I would knock him out. So when we are not .. It is actually my god and and ... Huh I am a team of android. साथ अंग मिरा इन घर सदा हम नित बिहार इन घर सदा हम नित बिहार रागश्री धवल आय आगम वानी तमिली बिस्व मुखा करत बखान मन्चा आसिन विराजमन पुझे स्वामी मुहदेया अन्या बिद्वान सह एवं आत्मा संबन्धी सुन्दर सात हा प्रणाम अध्यतनियेह मौम प्रवचन्य विसेह वर्तते श्री बिज्याविनन्द बुद्धनिस्कलन अवतारह अस्मिल संसारे सर्वे मत्मतांतरह परमात्मा विसेह मुक्त कंठेन बदंती सा प्रमात्मह इस्वरह इती एक एवास्ती न दुत्यो न चत्यत्याह सा प्रमात्मनह अस्मिन संसारे भविसेती सासरेशु प्रमाणम अस्ती अस्माकम पुराणेशु बुद्धनिस्कलन अवतारह भविसेती कदा भविसेती इस्पष्ट रुपेह लिखिता अस्ती सह प्रमात्मनह अध्या अस्यकलियोगे समय कदा भविसेती इती यावनानम कुरान ग्रंथे क्रिष्टिनानम वाइवल ग्रंथे सिखा जनानम गुरु ग्रंथे सहाइब अपी प्रमात्मनह अस्मिन कलियोगे भविसेती अस्ती अस्मिन बिसेया प्रथमाह प्रमात्मह साक्षात रुपम पस्तुत करिश्यामी अक्षरातित एसो हो बुद्ध उच्छते तेजो मयादी तस्चरूप उच्छते अर्थात चर पुरुसाहाद परह अक्षर पुरुसा तासाम अपी परह सह तेजो मय प्रकास वरुपवान उत्तमपुरुस प्रमात्मा बुद्ध निश्कलंग अवतारह अस्मिन संसारे भविश्यती ती अस्मिन विश्या अन्याच भविश्य वण्याह संती तद यदाह वुद्ध वो कल की रुपा विश्यराम परात्परम जानम प्रापम प्राप मृत्यम संभविश्यती निश्यतम यस्मिन संसारे सा प्रमात्मा आगमिस्यंती यत्र अन्यत्र धर्म ग्रंतह अपी लिकितह संती अन्यापी अत्र एकह प्रस्ना उद्भविश्यती ती सह परमधाम निवास श्री राजी अस्मिन अश्टा विन्सती कली युगे किमाथम अवतरी स्यती ती अस्या प्रस्नस्या समधान एवास्ती एथ अखंड परमधामन निवासि यह सर्वाह ब्रह्मरूपाह प्रियाह अक्षेर ब्रह्मनह निमित्तम दुख मही, मुह मही, अज्यान मही, मायायाम, द्रिशाम, अस्मिन, जागिनी ब्रमांडे आगच्छवान ता सर्वाह प्रियाह अबद्धय, पुनाह परमधामह प्रतिनेतु बुद्ध अवतारा प्रादुर भवत अस्मिन, विशेय, अस्माकम तार्तम वान्यह अपी, उक्तम आवसी धनी धनीरे सब कोई कहते, आगमी कहते पुकार, सो सतवानी सब की कोई अब आय करो दिदार अस्माकम धर्म ग्रन्था, धर्म सजनाहा, सिष्ट पुरुसाहा, योगी मुनिही, महर सहयाहा, पीर पैगम्मर, भविशे वक्ताच पर्माहत्म आगत्वान, विशेय उक्तवान, तेसाम प्रमाणम अत्र दियते जोग रंबा कर दिह राखी, नव नाद जाय बसेवन, सिद्ध चवरासी और कोई योगी, सोवि कारण या दिन, अर्थाद, यदा हा, रिसी महर सी, हिमाले हा, समाधी आसान, तेसाम, अपी ज्यानम ना असित, सह बुद्ध, निश्कलंग अवतार, कुत्र एवं, कदा भविस्यती इती विशेय, धर्म ग्रेंतेशू प्रमाणम अस्ति, चित्रकुटे वने रम्य, सहवे तत्र भविस्यती, विजियावी नंद बुद्ध जी, और निखलंग इत आये, मुक्त सब को, एत दर्थम, अस्माकम समीपे, ती एसाम साक्षात, तार्तम वाण्याह अस्ति, अस्माकम समीपे, एसाम सुवर्णम अवसर, यद वयम बुद्ध निश्कलंक अवतार, श्री प्राणाथेन, जानेन, जानेन, श्री तार्तम वाण्याह जानेन, आत्म जागरती भविशेती, यदि, तार्तम जानेन, आत्म जागरती भविशेती, चेत प्रमधाम सिग्रम एव गमिश्यामह प्राण प्रियतामेना सह मिलापम बातलापम किडायम एव करिश्यामह धन्यवाद प्रणाम जी अधिक जानकारी के लिए देखे www.spjin.org